पठान में, हीरो शारुख खान और खलनायक, जौन अबराहम साल की जंग की तयारी कर रहे हैं। ऐसा प्रतीत होता है कि खान और अबराहम सिध्धार्थ आनंद की पठान में अपने महत्वपूर्ण टकराव के दोरान मुठी से मुठी की लड़ाई में सनलगन होंगे, जिससे यह पहला ओन स्क्रीन एक्षन द्रिश्य बन जाएगा जिसमें नगन शारुख शामिल जो शारुख की तरही महत्वपूर्ण है। निर्देशक सिध्धार्थ आनंद का दावा है कि जौन अबराहम पठान के दुश्मन और खलनायक है। मैंने हमेशा सोचा है कि खलनायक का प्रक्षेपन कम से कम उतना ही महत्वपूर्ण होना चाहिए जितना की नायक का। उनक जौन को दिखाने के लिए वास्तव में एक आकर्षक अवतार देना चाहते थे। फिल्म निर्माता का दावा है कि कलाकारों के शुरुवाती पोस्ट दर्शकों को पठान ब्रमांड में आकर्शित कर रहे हैं। शाहरुक, दीपिका पादुकोन और जौन की शुरुवाती में है क्योंकि यह सच मुछ हे मशेल का शीष है।